नमस्कार, मैं प्रिया शर्मा, आप देख रहे हैं Uttar Pradesh Times. उत्तर प्रदेश को तीन नए हाईवे कॉरिडोर की सौगात मिली है। नरेंद्र मोदी सरकार ने शुक्रवार को देश में आठ नए नेशनल हाई स्पीड रोड कॉरिडोर की घोषणा की है। आर्थिक मामलों की केंद्रीय कैबिनेट समिति ने इस पर मुहर लगा दी है। यूपी में अयोध्या, कानपुर, आगरा क्षेत्र को इसकी सौगात मिलेगी। सीएम योगी आदित्यनाथ ने पीएम मोदी का धन्यवाद करते हुए पर्यटन, उद्योग विकास की रफ्तार को बढ़ावा मिलने की बात कही है। वहीं रामनगरी अयोध्या को भी फोर लेन रिंग रोड की सौगात मिली है। अड़सठ किलोमीटर लंबी फोर लेन एक्सेस नियंत्रित अयोध्या रिंग रोड को 3935 करोड़ रुपए की लागत से बनाया जाएगा। रिंग रोड शहर से गुजरने वाले नेशनल हाईवे जैसे NH 27 ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर, NH 227 ए, NH 227 बी, NH 330, NH 330 ए और NH 135 ए पर भीड़ भाड़ को कम करेगा, जिससे राम मंदिर जाने वाले तीर्थयात्रियों को आसानी होगी। केंद्रीय मंत्री ने कहा कि अयोध्या में बड़ी संख्या में दर्शन के लिए लोग आ रहे हैं। यहाँ के सर्वांगीण विकास के लिए मेजर रिंग रोड का अप्रूवल हुआ है। वहीं बात कानपुर की करें तो छह लेन के रिंग रोड को मंजूरी मिली है। रिंग रोड के सैंतालीस किलोमीटर लंबे छह लेन एक्सेस कंट्रोल्ड सेक्शन को इंजीनियरिंग, खरीद और निर्माण मोड ईपीसी में तीन हजार दो सौ अंठानवे करोड़ रुपए की लागत से विकसित किया जाएगा। यह सेक्शन कानपुर के चारों ओर छह लेन नेशनल हाईवे रिंग को पूरा करेगा। रिंग रोड प्रमुख राष्ट्रीय राजमार्गों जैसे एनएच उन्नीस स्वर्णिम चतुर्भुज, एनएच सत्ताईस ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर, एनएच चौंतीस और आगामी लखनऊ कानपुर एक्सप्रेसवे और गंगा एक्सप्रेसवे पर लंबी दूरी के यातायात को शहर की ओर जाने वाले यातायात से अलग करेगा। यूपी के आगरा से लेकर मध्य प्रदेश के ग्वालियर तक छह लेन के कॉरिडोर को भी हरी झंडी मिली है। छह लेन का एक्सेस कंट्रोल वाला आगरा ग्वालियर ग्रीनफील्ड हाईवे उत्तर प्रदेश के आगरा जिले में देवरी गांव के पास से शुरू होकर ग्वालियर जिले में सुसेरा गांव के पास तक जाएगा। इससे आगरा और ग्वालियर के बीच की दूरी सात प्रतिशत और यात्रा का समय पचास प्रतिशत कम हो जाएगा। अट्ठासी किलोमीटर लंबे हाईवे स्पीड कॉरिडोर को छह लेन कॉरिडोर के रूप में विकसित किया जाएगा, जिसकी कुल लागत चार हजार छह सौ तेरह करोड़ रुपए होगी। यह कॉरिडोर उत्तर प्रदेश जैसे ताजमहल, आगरा किला और मध्य प्रदेश ग्वालियर किला के प्रमुख पर्यटन स्थलों से कनेक्टिविटी को बढ़ावा देगा। ऐसे ही तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए देखते रहिए Uttar Pradesh Times.
हम हैं देश के दिल उत्तर प्रदेश की धड़कन, Uttar Pradesh Times.